हेलो अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू दी मदिना गोड़ फार्म आज हम आपको दिखाएंगे अपने अलाई के वीडियो इस देखिए अंसा प्योर गुलाबी माशा अल्ला से के यह अब बीटल कि यह रवरी और आज मेरी आओ सबसे पहले मैं आपको दाना मिश्रन हो रहा है हमाराज ना कहतम हो गया तो आज दन नया दने के स्टॉक आया है तो मिश्रन और है जो दाना मिक्स फीड़ बोलते हैं वह पूरा हो बना रहे हैं आपन तो मैं आपको दीखात वाचि प्रोफ एला लुश्खो एद ताना मुशने वाचि मारा फार्म है फार्म फार्म है तो चना पल्टाओं यह हमारे फीड में काला चना भी अविलेबल है सोया बीन है अभी ठंडी को जैसे मेथी भी है बाजरी भी है यह उच्छा ना अब शत्तर रुपे किलो वाव चालो वह वह चानेगा अब पुस्मेवी शना जोड़ी तेलिम इनेश्ट प्लुपे कर दिए शना जो बार्म है यह सोया बीन यह सब मिक्स फीड है मिक्स फीड अपने पूरे बखरों को जाता है यह सोया बीन है हूं यह हमारा पुरा मिक्स वेड़ अभी पुरा मिक्स होगा मिक्स होता है पूरे दाने के क्वालिटीस थोड़ दिर उसको ऐसे रहन देना दिने शाना पड़े रहन दना इसके अंदर जो सुन्डे वगरे कीडे वगर रहती नहीं के वारिक वाले वो निकल जाएंगे आइए मैं आपको बख्रे दिखाते हूं अब देखो यह अब नहीं आया है तीन चार से पास दिन हुआ है यह तीन बख्रे आये हुए यह हमारे अंसार भाई है सुरी अफजाल भाई है अंसार नगर मुमिनपुरा के उनके यह तीन बख्रे है यह बीटल का और यह अपना छोटान आटिया बरबरी जबर्दस कॉलिटी का बच्छा है माशाल्ला और यह अजमेरी अब यह हमारे इम्रान भाई है मस्का साथ इत्वारी के यह उनका बख्रा है बाई माशाल्ला से अच्छे जबर्दस गेन पर बख्रा भी अब यह कोटा भी उनीका है कि इम्रान भाई का हमारे कि हुआ है कि यह अपने आतिव भाई है गितांजली नाथपूर गितांजली यह अपने विनुद्भाव मिश्राम विनुद्ध मिश्राम भाव का है यह तो आप हर वीडियो में पढ़ाई का मेरे सबसे पहला बख्रा यह और माशाल्ला से अभी तक है बहुत गंदा है बहुत करम बख्रा यह गंदा यल्दी होई आता है यह हमारा कश्मीरी बोलो देखो वाईस हमारे हो भी मुरान भाई का बख्रा है यह भी कश्मीरी हमारे पास इस भी लिया हो नुद्ध माशालला से पलाई भाई आ रही है अलहंधनुल्यल्ला से और आप लोग भी लाहो भाई यह हमारे साजी भाई का यह दो बख्रे यह उन्हेंगा ठ्रेड किया था किसी रायपुर के पाठी को तो उन्हेंने यहां बहुत है भीड़ पर रखवाया माशाळल्ला से बखरावी दभर सद्थ को आए था तो थोड़ा दुबला सा था यह तो माशाळला है तरह लबाद यह आया था तो बहुत दुबला था इंशालाल से आपको वीडियो यह बनाऊंगा इंशालाल से एक्दम उनको जो नेचर चाहिए होता है जो सब को चाहिए होता है वो माशाललह से मिल रहा है हमारे वक्रों को पलाई के लिए और जबर्दस पलाई है इंशाललह से यह मन्त में जहां तक 15-20 तरिक तक हमारे पास केजस का भी काम चालू हो जाएगा मैं एक दंग कंफर्म नहीं बता पाऊंगा लेकिन जहां तक कुरी कोशिस है बाई केजस का काम चालू हो जाएगा और अपने पास अभी फिलाल में बाई 15-16 बक्रे है पलाई भे तो इंशाललह से हमारा जो टारेट है कम से कम 50 बक्रे तो भी आना चाहिए पलाई भे तो आप घर में पालोंगे अगर बक्रा तो इससे ज्यादा आपको खर्चा लगेगा प्लस आपकी महिनत जाएगी आपका टाइम जाएगा आपको अपना जो परसनल टाइम में से टाइम बक्रों को भी जेना पड़ेगा और आपको बक्रा का शॉक जो है आपको पता है बहुत नेमत से मिलता है जिसको मिलता है वो शॉक करता ही बक्रों का शॉक है ना तो यह बक्र देखिए बई होटा जबर्दस्ट वक्रे बाई शब मासाला अच्छे गिनिंग पर आये यह हमारी इम्रान भाई केशे वक्रे दोनों और कश्मीरी भी मैंने जैसे आपको बताया हूँ यह बीटल तो भाई सेल के लिए है इसकी मैं अलग से वीडियो बना के डाल दूंगा बाई अलग से डाला बहुत जबर्दस्ट बनने वाला है और तयार होने वाले चीज है अब इस दो दात पर 45 kg अरूंड अच्छा बक्रे माशालला से लेके पलाई पर छोड़ सकते आप इसको भी हमारे फार्म पर इसको लेके हमारे फार्म पर पलाई के लिए छोड़ सकते हैं अच्छे बक्रिया भी हम लोग लेते हैं बर ज्यादा बक्रिया नहीं हम लोग 10-15 लेंगे पलाई पर उस्यादा हम लोग पलाई पर नहीं लेके रखें लेके खस्तिचा लोग 25 रुपे मेना चार्जरs है हमारा यह आज्वागरा देखिए भाई 42 43 हाइट का बक्रा है माशालला से जबर्दस्त वक्र है यहां पर थंडी का मौसम है वेदर बहुत खराब था इसके लिए हमने वक्रों को नहिलाया नहीं है बाकि जगा उनकी जहां रहते हैं का में बहुत जबर्दस थे हैं कि देखिए बखर माश्यल्ला से बहुत अग्दम चंचल और हस्मुक इजाज में सब रेस्ट में एकडम जबर्दस तयार बखर हैं सब इंशाल्ला अच्छे तयार होने वाले सब यह देखिए अभी यह पांच से छे दिन हुए बखरे आये कि यह जो कि अधिए गार इंशालल तयार करेंगे अबिशन अच्छा तयार करेंगे आप लोग द्वाइब ठोरिए अब सु कि यह साल का वाई पैच्चास का हमारा टार्गेट है यह साल की बखरा इत्से पहले पहले पच्चास बखरे पलाई पर आजए ना इन्शालला यह देड़ सो दो सो बखरे पर रख लेंगे इंशाला पर जैसे यह से काम बढ़ेगा वैसे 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 विदा बढ़ाते जाएगे सर्विस आपके लिए प्रोवाइड करते जाएंगे देखें माशला से अभी तक हमारे फांप पे सेटीवी कैमरा नहीं लगा समय लुद्धा लेकिने अलम दिल्ला से अभी आसान से वैई हमारे फांप इसीडीवी का कैमरा भी कंप्लीट हो चुका है लग चुका है देखिए कि आपको अब्रें बिखादे तो कैमरे भी लग गए है बकरे हमारे केमरे की निकरानी में रहते है आपके बखरी आपके ल कामरे लग चुके है भई सब जगह से बकरों के यह शेड़े में वह साइड भी कैमरे लगे हुए यह हमारा फाम का बोर्ड है जिसको लगता है मस्त पढ़ लेकि आप इसको आराम से पढ़ सकते है और जो सिविधा इसमें दिखाई गई है सब आपको प्रोवाइड करें आए है ना ऐसा नहीं है इसे बोल बचन नहीं है यह हमारे कुछ पार्सनल वक्रियों का जगाई इसमें हमारे पास बक्रिया जो है पलाई की बक्रिया इसमें यह दो यह है तीन यह पलाई पर यह हमारे फार्सनल पर बक्रिया तो आपको पता है बहुत जरूरी है जानवरों के लिए है ना तो वह भी हमारे इसमें इन्वाल्व सब्सक्राइब और गुलर की साफ पत्ती हरी पत्ती ऐसा नहीं कुछ भी कोई भी चीज दाना भी हम लोग दे रहे तो कॉलिटी का दे रहे है प्रोई कर रहे हैं ईसना यह कुछ भी खिला दो कुछ भी पैना दो लोग भाई हमारे पर भरोसा रखिए भरोसा हमारे को दिला ये कि वहारे बखरे को 25 रूपर पर ज्यादा रेड़ नहीं है अब देख रहे हैं भकर माश्राल से घूंग रहे हैं यह बखरों के लिए अच्छा का इन्वार्मेंट है आप अपने बकरे माशालला से रखिए पलाई पे पाल के कुर्बानी करना अजीम सुननत है हमारे नभी अजीम से रखिए आपका इटेश्मेंट रहेंगा जब आप कुर्बानी करेंगे तो चीज को अलगी कुर्बानी का मुण उठाएंगे आप लोग अधना भाई शौक तो बाकि अलग चीज़ है बाई कुर्बानी करना या वो चीज की कुर्बानी नहीं करना हूँ आप पर डिबेड़ है बाकि जिस भाई को बखरों का शौक है वो हमारे को एक मौका देखे देखिए बाई मातर 25 दुरुप बहुत शार्जे से हमारा तो गा कर दो है कर दो हमारे कर दो होग है तो है